हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GK with Azim YouTube channel में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मानव जनन तंत्र। आज हम इसके बारे में जानेंगे, लेकिन मानव जनन के बारे में जानने से पहले हम जनन को पहले समझते हैं क्या है। और देखिए, ये video को पूरा देखिएगा। video के अंत में मैं कुछ इससे इम्पोर्टेंट सवालों को मैं कराऊंगा, बताऊंगा कि इससे किस तरह के सवाल आते हैं, वो ज़्यादा आपके लिए उपयोगी है। लेकिन बिना इसको जाने समझे उन सवालों का कोई भी मतलब नहीं है। तो सबसे पहले आता है जनन। देखिए, जनन क्या है? जनन बिल्कुल सिंपल है भाषा कि किसी जीव द्वारा <clears throat> किसी जीव द्वारा अपने जातियों को बढ़ाना, अपनी संख्या को बढ़ाना जनन की क्रिया कहलाती है। और इसमें जो जाति होती है अपने गुण अगली पीढ़ी में भेजती है, ये क्रिया होती है जनन। इसमें जीवों की संख्या बढ़ती है। अब जनन कितने टाइप के होते हैं? तो देखिए, जनन मुख्यतः दो ही टाइप के हैं, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन। अलैंगिक जनन का अर्थ है जिनमें नर और मादा होते नहीं हैं, यानी इनमें जनन के लिए नर और मादाओं के कोशिकाओं के मिलने की ज़रूरत इसमें होती नहीं है। यानी बहुत से हैं जीवाणु हैं, कवक हैं, इस तरह के बहुत से पादप भी हैं, बहुत से जिनमें इस तरह की जनन की क्रिया होती है। दूसरा आता है लैंगिक जनन। लैंगिक जनन में कॉन्सेप्ट होता है नर और मादा का। इसमें नर और मादा होते हैं और इन दोनों दो अलग-अलग हैं और दोनों की जब कोशिकाएं मिलती हैं तब जनन की क्रिया पूर्ण होती है। अब इस आधार पे ये इनमें क्या होता है, ये दो तरह के जो नर और मादा होते हैं इनमें विपरीत लिंग होते हैं। नर के पास शुक्राणु जबकि मादा के पास अंडे होते हैं। अब इन लिंगों के आधार पे जीव दो ही टाइप के हैं। अब एक लिंगीय का मतलब वे जीव जो स्पेशली एक लिंग के लिए जाने जाते हों, जैसे गाय, भैंस, समस्त स्तनधारी जो होते हैं वो एक लिंगीय हैं। यानी इनमें एक जीव में एक लिंग और एक जीव में एक लिंग, यानी नर के अंदर एक लिंग और मादा के अंदर एक लिंग होगा। उभयलिंगीय ऐसे भी कुछ जीव हैं जो एक ही जीव के अंदर यानी एक ही बॉडी में दो दो तरह के होते हैं लिंग। अब वो वे उस उस तरह के जीव हैं केचुआ, फीता कृमि, हाइड्रा, इस तरह के जीव क्या होते हैं, उभय लिंगीय होते हैं। उन्हीं के अंदर नर और मादा दोनों के लक्षण होते हैं। अब इस इस तरह से क्या ये दोनों क्या हैं, अलग अलग हैं। अब आता है निषेचन। अब जो लिंगों के आधार पे जब शुक्राणु और अंडे मिलकर बनाते हैं गर्भ या मिलना, इस क्रिया को हम लोग कहते हैं निषेचन। यानी जब शुक्राणु अंडों से मिल जाते हैं तब ये क्रिया होती है क्या, निषेचन की क्रिया कहलाती है। निषेचन दो टाइप के होते हैं, बाह्य निषेचन और आंतरिक। बाह्य का मतलब क्या होता है कि इसमें किसी जीव के अंदर गर्भ पलता नहीं है। इसमें एक जीव नर क्या है, अपना स्पर्म छोड़ता है और मादा अपने अंडों को छोड़ती है, और वो पानी के अंदर चाहे बाहर हवा में जैसे भी वो आपस में जुड़कर गर्भ का निर्माण कर लेते हैं। इसके उदाहरण हैं आंतरिक बाह्य के, जैसे मछलियाँ या उभयचर जैसे मेढक उढक हैं और मछलियाँ हैं, ये पानी के अंदर अपने अंडों को छोड़ देते हैं और नर क्या करता है, शुक्राणु को छोड़ता है और वो दोनों आके आपस में मिलती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि शुक्राणु किसी और के अंडे को निषेचित करे, नहीं, वही जाति का शुक्राणु केवल बस उसी अंडे को ही निषेचित करेगा। उसके बाद आता है आंतरिक निषेचन। अब आंतरिक का मतलब इसमें क्या होता है कि नर जो होता है मादा के गर्भ के अंदर या उसके शरीर के अंदर शुक्राणुओं को छोड़ता है और उसके अंदर अंडा होता है और उसके अंदर निषेचित होता है। अब अब जो जीव अंडे से पैदा होते हैं उनको अंडज कहा गया, जैसे बत्तख है, मुर्गियां हैं, ठीक है, बहुत से जीव जो अंडे द्वारा होते हैं, सांप हैं, तो ये अंडज। जो जिनके बच्चे होते हैं, यानी जो जीव सीधे सीधे बच्चों को जन्म देते हैं उनको जरायु कहा गया है, जैसे मनुष्य है या समस्त स्तनधारी वर्ग है। अब ये तो एक सिंपल सा था। अब हम आते हैं नर प्रजनन तंत्र। देखिए इसमें दो चीजें हैं, नर के बारे में हम आज केवल जानेंगे। तो नर प्रजनन तंत्र के जो है, सबसे पहले नरों का लक्षण क्या है, तो प्राथमिक जो है लक्षण वो है इनमें दो वृषण होगा, दो शुक्र वाहिनियां होंगी, एक शुक्राशय, दो वृषण, दो जोड़ी होंगे। यहाँ पे देखिए दो शुक्र वाहिनियां यहाँ से होते हुए ये जुड़ा होता है, शुक्र वाहिनी, एक शुक्राशय यहाँ पे होगा जहाँ पे जुड़ा हुआ है, एक शिशन होगा, ये होगा। ये लक्षण है, आप किसी भी जीव को देख के समझ जाएंगे जो स्तनधारी में है, चाहे कोई भी नर की बारे में बात कर रहा हूँ। और यहाँ पे केवल मानव की मैं बात हो रहा है यहाँ पे, तो मानव को देखकर आप कैसे जानेंगे, ये चीज़ें उनमें होती हैं जिनमें वृषण और शिशन बाहर की तरफ होते हैं, बाकी बहुत से हिस्से अंदर होते हैं। द्वितीयक है भारी आवाज, दाढ़ी मूछ का आना, शरीर पे अत्यधिक बाल, त्वचा का कठोर होना, मांसपेशियों का ताकतवर होना, बलिष्ठ होना, ये इसका उदाहरण है। अब आते हैं नर जनन तंत्र के अंग। अब परीक्षा में सवाल इससे आते हैं। पहला आता है वृषण। वृषण दो जोड़ी, एक सॉरी एक जोड़ी ये होते हैं और ये गोल होते हैं और थैले के अंदर होते हैं बंद। तो थैलेनुमा वृषण को वृषण कोश के अंदर वृषण स्थित होता है। इसके अंदर बहुत तरह के जाल होते हैं, ऐसे बहुत तरह के अंदर ही जाल होती है और ये थैले के अंदर होता है बंद, ठीक है। इस जाल के अंदर शुक्राणुओं का निर्माण होता है, अर्थात वृषण के अंदर शुक्राणुओं का निर्माण होता है। अब ये शुक्राणु जो बनते हैं तो इनके शरीर, इनका तापमान शरीर के तापमान से तीन से चार डिग्री सेल्सियस कम होना चाहिए, नहीं तो ये बनेंगे नहीं। इसलिए वृषण क्या होता है, ये एक जोड़ी होता है और ये शरीर से बाहर निकला होता है। इसके अंदर, वृषण के अंदर अंतरा अंतराली कोशिकाएं होती हैं जिससे टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन्स का स्राव होता है और यही इसी के अंदर होता है, स्राव होता है। टेस्टोस्टेरोन इस तरह का हार्मोन्स है जो नर के अंदर दाढ़ी मूछ या नर गुण लाने के लिए जिम्मेदार है। बहुत से जानवरों में क्या होता है, उनको पालतू बनाने के लिए, जैसे बकरों के साथ है, भैंस का जो सांड है, तो सांड के क्या होते हैं, तो उनमें क्या होता है कि उनका होता है बधियाकरण, यानी वृषण को काट कर निकाल देते हैं जिससे वो पालतू और सभ्य बन सके। ये जानवरों में होता है। उसके बाद आता है अधिवृषण। ये क्या होता है, वृषण के ठीक पीछे, वृषण जो होता है यहाँ पे ठीक इसके पीछे एक कामा के आकार की संरचना होती है। यहीं पर जब वृषण से बने हुए शुक्राणु इसी के अंदर घुस जाते हैं और यहीं पर शुक्राणु जो होते हैं बड़े होते हैं और परिपक्व होते हैं, मेच्योर होते हैं, अपने रूप में बन जाते हैं। यहाँ पे मैंने इसका बनाया है जो अभी मैं इसके बारे में बताऊंगा। और यहीं पर संग्रहण भी होता है शुक्राणुओं का। उसके बाद आता है शुक्रवाहिनियाँ। यह अधिवृषण को शुक्राशय से जोड़ती है। अधिवृषण से एक शुक्राशय नली होती है निकली हुई जो शुक्राशय को जोड़ती है।
अब जानिए शुक्र वाहिनियां जो होती हैं इन्हीं को काट अगर दिया जाए तो काट कर बांध दिया जाता है नायलॉन के धागे से, इसको कहते हैं नसबंदी। नर नसबंदी में शुक्र वाहिनियों को काटते हैं और उसको बांधते हैं, इस क्रिया को कहते हैं नसबंदी कहते हैं। ठीक, इंपॉर्टेंट सवाल है। और ये जोड़ता कोना को है तो शुक आ, ये अधिवृषण को शुक्राशय से। शुक्राशय एक थैले की तरह संरचना होती है। शुक्राशय क्या होती है? थैले की तरह होती है, छोटी सी, और यह अपने दीवारों से एक चिपचिपा पदार्थ का स्राव करती है, जिससे जिससे वीर्य का अधिकांश भाग इसी से बना है और ये शुक्राणुओं को गमन करने के लिए माध्यम प्रदान भी करता है और उसको पोषण भी देता है। ठीक, कौन? शुक्राशय, यहीं से वो पदार्थ बाहर आता है। उसके बाद आता है स्खलन नली। यह शुक्राशय को मूत्र मार्ग से जोड़ता है, शुक्राशय को ठीक मूत्र मार्ग से जोड़ देता है। ठीक, अब इसके बीच में दो ऐसी ग्रंथियां हैं जो आपको जाननी चाहिए। एक का नाम है प्रोस्टेट ग्रंथि, यह मूत्र मार्ग के चारों ओर फैला होता है, यहीं पे होती है ये, यहीं के चारों तरफ गोलाई में फैली हुई होती है, इसी तरह फैली होती है वो। और ये करती क्या है, मूत्र भर के चारों होता है, यह एक द्रव का स्राव करती है। ठीक है, और वो द्रव का स्राव जो करता क्या है, वो भी शुक्राणुओं को माध्यम प्रदान करता है और वीर्य को जो आती है गंध, इसी के द्वारा आती है। जो द्रव का स्राव कौन किया है? प्रोस्टेट। कौन कौन की है? पहले शुक्राशय, प्रोस्टेट। उसके बाद आता है काउपर्स ग्रंथि। ठीक शुक प्रोस्टेट ग्रंथि के नीचे जो होता है ये एक छोटी सी मटर के दाने के आकार की एक ग्रंथि होती है, इससे एक क्षारीय द्रव का स्राव होता है वीर्य में। वीर्य को जो क्षारीय गुण जो आता है वो काउपर्स ग्रंथि द्वारा स्रावित द्रव के कारण ही आता है। अब ये जो जो मूत्र मार्ग में क्या होता है कि ये क्षारीय पदार्थ जो है, ये मूत्र मार्ग जो है इसको जीवाणु रहित बनाता है, यानी जीवाणुओं को मारता है और संक्रमण को खत्म भी करता है। इस तरह अगला है मूत्र मार्ग। मूत्र मार्ग यहाँ से लेके यहाँ तक होता है, शिशन के इस भाग से। इसका काम है मूत्र और वीर्य को निकालना। दूसरा है शीशन, नर शीशन। यह स्पंजी ऊतकों का बना होता है। इसकी सबसे बड़ी क्वालिटी क्या होती है कि ये ये जब जब सोचता है नर तो उसके जब उस तरह का सोच उसके आती है में तो समय पर इसमें रक्त का बहाव बढ़ता है और ये सख्त बन जाता है। होता क्या है, एक होती हैं धमनियां और एक होती हैं शिराएं। धमनियों से शुद्ध रक्त आता है, शिराओं से निकलता है। इसमें क्या होता है कि धमनियों से रक्त तो आता है लेकिन शिराओं से उतना निकलता नहीं है, जिसके कारण ये कठोर बन जाता है, सख्त। इसका इस्तेमाल जो होता है वो वीर शुक्राणुओं को या वीर्य को मादा के जनन अंग में छोड़ने या पहुंचाने का कार्य इसका प्रमुख है। अब ये आता है, अब आते हैं शुक्राणु। शुक्राणु है क्या? कोशिका। ये इसका सबसे ऊपरी भाग को एक्रोसोम कहते हैं और बीच में एक केंद्रक होता है जिसमें गुणसूत्र होते हैं, जिसमें तेईस जोड़े गुणसूत्र हो, होंगे। बीच वाले हिस्से को जो जोड़ता है इसको सेंट्रियाल कहा गया और इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया उसके नीचे स्थित होता है। नीचे वाले भाग को पूंछ कहा गया है, पूंछ होता है। होती क्या है ये? शिरा होती, कोशिका है ये। शुक्राणु का औसत जीवन काल जो है वो जो है तीस दिन है और एक बार स्खलन में कम से कम दो ढाई एम एल से लेके दस एम एल तक के वीर्य बाहर आते हैं और उसमें करोड़ों स्पर्म होते हैं, किंतु मादा के अंडे को केवल एक स्पर्म ही निषेचित करता है, केवल एक, सबके जाने का कोई वहाँ पे मतलब नहीं है। तो ये था पूरा एक समरी। इसमें आपको जाना है ये नसबंदी वाला एरिया, संग्रहण कहाँ से होता है, प्रोस्टेट हार्मोन का स्राव कहाँ से हुआ है, ठीक है, और इन अंगों के बारे में, और इसका अंडज कौन है, जरायु कौन है, ठीक है, इसको आपको जानना है। प्रोस्टेट ग्रंथि का कार्य भी क्या है, ठीक। अब इससे कुछ क्वेश्चन है जो हम लोग समझते हैं। पहला सवाल है, लिंग के आधार पर मानव है, एक लिंगीय है। मानव क्या है? इसमें जो भी होगा लिंग उसमें एक होगा, नर या मादा। मानव जरायु है क्योंकि ये बच्चे देता है। शुक्राणुओं का निर्माण कहाँ पर होता है? वृषण के अंदर। यहाँ जालियां होती हैं महीन महीन, उसी में। मनुष्य में अत्यधिक बाल किस हार्मोन के कारण आते हैं? टेस्टोस्टेरोन के हार्मोन के कारण। स्राव कहाँ से होता है? ये भी वृषण के अंदर से ही होता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स का स्राव कौन करता है? तो है अंतराली कोशिका या लीडिंग कोशिका भी इसका नाम है, लीडिंग कोशिका। इसको कहते क्या है? अंतरालवी या लीडिंग।
लीडिंग कोशिका भी इसको कहते हैं। उसके बाद आता है मानव में निषेचन होता है आंतरिक की बाह्य? आंतरिक होता है, बाह्य नहीं होता है। शुक्राणुओं को तरल माध्यम किससे प्राप्त होता है? वो इससे होता है शुक्राशय के दीवारों से छोड़े जाने वाला चिपचिपा पदार्थ जो वीर्य का अधिकतम भाग होता है। वास्तव में शुक्राणु होते क्या हैं? कोशिका होते हैं। होते क्या हैं ये? कोशिका होते हैं। ठीक, तो ये कुछ स्पेशल कुछ सवाल थे जो आपको जानने चाहिए, और बाकी इसको आप अगर पढ़े हैं, जान रहे हैं, तो इससे जो सवाल आते हैं आप जान लेंगे। सर, और शुक्राणुओं का तापमान शरीर के तापमान से तीन से चार डिग्री सेल्सियस कम पर होता है, इसलिए बाहर की तरफ होते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये video आपको समझ में आया होगा कुछ न कुछ। अगर ये video आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं हम फिर अगले एक video में, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।